हेलो फ्रेंड्स विशाल्स कुकिंग में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तो आपने मुंग फली या फिर तिल की चिक्की तो बहुत खाई होगी तो दोस्तो लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आ रहे हूं रोश्टेट चना की बहुत ही टेश्टी चिक्की की रे चिल्कि हैन तो इनकी चिल्कों को निकालने के लिए मैं क्या करूंगा एक कपड़ा मैने बिच Initi दिया है और आप इसमें डाल दूंगा मैं रोश्टेट चन अ और इसको मैं इस तरह कवर कर दूँगा यह इनि इसको पोटली सी बना लूँगा और इस तरह मैं हातों सायता से इसको इस तरह रगड लूँगा इससे क्या होगा कि इसमें जो छिलकी है एक्ष्टा वो हट जाएंगे तो हमें सारे छिलके नहीं अटाने हैं, हमें कुछ-कुछी अठाने हैं, तो इसको मैंने लगबग एक मिनट के लिए इस तरह कर लिया है, यहने इसको इस तरह घस लिया है, तो आप देख सकते हैं, चाने के जो छिलके हैं, वो हट चुके हैं, तो सबी नहीं अटे हैं, तो अ तो आप देखेंगे कि इसमें कुछ चनी ऐसे हैं जित पर छिलके अभी लगे हुए तो इससे कोई परक नहीं पड़ेगा तो हम नेक्स्ट प्रोसेस पर चलते हैं तो नेक्स्ट प्रोसेस क्या है तो यहां पर हम चिक्की बनाने के लिए हम यहां पर लिया मैंने एक बेकिंग पेपर तो इस बेकिंग पर पर मैं डालूँगा थोड़ा सा रिफाइन ओयल आप चाहिए गी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं तब इसको मैं अच्छे से ग्रीस कर अब इसको हम साइड में रख देंगे चलिए अब चिक्की बनाना सुरू करते हैं तो चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर रख दिया मैंने एक पैन और उसी कटोरी से मैंने एक कप चीनी नाप लिया यानिकि जितना हमने रोस्टेट चना लिये थे उदर नहीं मैं पैन में डाल धाय मैं चीनी और गयर्श की बनें को कर दिया एक दम हाई इसको में एक दो बार इस तरह चला दूगा तो दोस्तो इसको मैंने चला दिया, अब मैं पैन को इस तरह हिला दूँगा ताकि हमारी चीनी है वो चारो तरह अच्छे से पैस जाए तो दोस्तो अब चीनी को मैं इसी तरह छोड़ दूँगा जब तक कि यह थोड़ी-थोड़ी मेल्ट होना शुरू ना हो जाए तो दोस्तो आफ देख सेते कुछ समय बाद हमारी चीनी जो है वो किनारों से अच्छे तरह मेल्ट होना शुरू हो चुकी है तो अब गैस की फिर्म को मैं मेडियम कर दूँगा और इस तरह मैं इसे चलाते रहूंगा जब तक हमारी चीनी जो है कम्प्लीट्ली मेल्ट ना हो तो दोस्तो आप देख सकते हैं हमारी चीनी जो अच्छे से मेल्ट होना शुरू हो रही है तो बस किसी तरह हम इसे चलाते रहना है तो दोस्तो आप देख सकते हमारी चीनी जो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है तो दोस्तो अब इसके अंदर डालूँगा मैं एक टीस्पून गी यह ऑप्शनल है आप चाहिए तो डाले तो ना डाले इससे क्या होता है गी चिक्की का जो फ्लेवर है और भी बड़ जाता है तो पस इसको गी को हमने अच्छे से मेल्ट कर लिया है तो दोस्तो अब गैस के फिल्म को मैं कर दूँगा बंद गैस के फिल्म को बंद करने के बाद इसमें डालूँगा मैं एक कप रोस्टेर चाना यान की वही चाना है जिसके हमने चलिके उतार कर तक तयार किये थे तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगा अच्छे से mix कर लेना है तो चीज़नी जो हमारी यानि मेल्टेट जो सुकर है उन्होंने हमारी रोस्टेट चना को अच्छे से कॉड़ कर लिया है तो बस हमें इसी तरह से चलाते रहना है तो दोस्त आप देख सकते हैं यह बहुत गरम है इसलिए इसमें बबल्स आ रहे हैं तो बस इसको हमेशे तरह चलाते रहना है जब तक हलका सा गाड़ा नहीं हो जाए यानि कि जमने वाली कंसिस्टेंसी में न आ जाए तो दोस्तों आप अब देख सकते हैं यह हलका सा गाड़ा होना शुरू हो गया यानि गाड़ा हो चुका है तो अब इसको मैं ट्रांसपर पर ट्रांसपर कर दिया है आप बेलन को भी मैंने अच्छे से घी से या गीरीज कर लिया है आप कुछ भी उससे कर सकते है घी या ओयल तो बस इसको मैं ऐसी तरह बेल लूँगा तक इसका अच्छे से हम इसके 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 पीसेश काट सकें इसको मैं अच्छे से बेल लिया है चारो तरफ से तो अब हम पीसे में इसको कट कर लेते हैं यानि इसमें कट के निसान लगा देते हैं तो इसको जब यह हलका हलका गरम रहे तभी इसमें कट के निसान लगा दें व्यूंकि जब यह ठंडा हो जाएगा तो इसमें कट के निस से भी क्ट करिम लगा सकते है तो दोस्तों कट किने सान लगाने के बाद इसको मैंने लग दस मिनिट के लिए ठंडा कर लिया है कि दोस्त सब्सक्राइब देख से अब देख से धैर बहुत ही interior तो आप देख सेरे एक इडिर इसını पिसेज किनिर का इसाईन धिखर रहा है इसमें अमें नहीं कितनी आसे टूट रहे with मैं आपको इसको एक पीस दिखाता हूं दोस्तों आप देख से इसी साइनिंग एकदम मार्केट वाली जो मुंखली की चिक्काती है वैसी लग रही है इसको मैंने ट्रांसफर करते है अप्टेट में तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक चै से एक वीडियो करते है ये है ये है है ये भर सके हैं से फिर वीडियो को जो से घर रहाई व